नमस्कार, Pratipaksh Samvad आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूँ मेघना सचदेवा। 2022 के विधानसभा चुनाव नजदीक है, इस बीच Pratipaksh Samvad की टीम लगातार कई क्षेत्रों में जा रही है और वहां पर कितने विकास कार्य हुए इसका जायजा ले रही है। इस बीच रामनगर में हम लोग ठहरे हुए हैं और यहाँ पर संजय नेगी हमारे साथ मौजूद हैं, पूर्व ब्लॉक प्रमुख है। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका Pratipaksh Samvad पर।
Thank you thank you.
Uh, sir देखिए, आप पूर्व ब्लॉक प्रमुख रहे हैं तो पहले मैं चाहूंगी अपनी जिम्मेदारियां आप बताएं और अपना परिचय आप खुद दें कि आपने जनता के लिए कितना कुछ किया है इस डेजिग्नेशन पर रहते हुए।
देखिए, मैं छात्र राजनीति से निकल कर आया हूँ और 2014 में मैंने त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव में अपना भाग्य आजमाया और मैं क्षेत्र पंचायत सदस्य का चुनाव लड़ा और उसके बाद रामनगर का ब्लॉक प्रमुख बना। पाँच साल का मेरा कार्यकाल मैंने जितना भी हो सकता है वो जो गरीब तबके के लोग हैं उनके लिए मैंने काम किया, चाहे वो राशन कार्ड के माध्यम से हो, चाहे वो मृत्यु प्रमाण पत्र के माध्यम से हो, चाहे वो जन्म प्रमाण पत्र के माध्यम से हो, चाहे क्षेत्र के विकास के लिए मनरेगा के माध्यम से हो, राज्य वित्त के माध्यम से हो या चौदहवें वित्त के माध्यम से हो, लगातार जनता के बीच में रहकर मैंने अपने पाँच साल का कार्यकाल बखूबी निभाया। और अखबार के माध्यम से भी एक जो है पाँचवें साल में एक वो छपा था, आर्टिकल छपा था कि रामनगर प्रथम और राम रामगढ़ फिसड्डी करके एक जो है स्लोगन छपा था अखबार में, अमर उजाला के माध्यम से वो छपा था। और वही मेरे कार्यों को दर्शा रहा था कि वाकई में जो है मेरे पाँच साल के कार्यकाल में मैंने रामनगर की जनता के लिए बहुत सारे काम किए, रामनगर के विकास के लिए बहुत सारे काम किए।
सर देखिए, आप कांग्रेस के एक्टिव मेंबर हैं और एक युवा चेहरा भी हैं आप कांग्रेस के, लेकिन फिलहाल देखा जा रहा है कि कांग्रेस जो है युवा चेहरों चेहरों पर इतना दाव नहीं चल रही है। आने वाले चुनाव के लिए जो एक्सपीरियंस लोग हैं, जो जिनको अनुभव ज़्यादा है, उनको आगे बढ़ा रहे हैं। तो आने वाले विधानसभा चुनाव के लिए आपको लगता है कि आपको आगे बढ़ाया जाएगा, युवा चेहरे को, युवा शक्ति को आगे चुनाव के लिए उतारा जाएगा?
देखिए, जिस तरीके से 2012 और 2017 में माननीय राहुल गांधी जी ने कहा था कि जो यूथ है हमारा, यूथ के कोटे से भी बहुत सारे जो है कांग्रेस में टिकट दिए गए थे, जिसका प्रत्यक्ष प्रमाण है हमारे प्रकाश जोशी जी, हमारे प्रत्यक्ष प्रमाण है जो ललित फरसवाण जी जो कपकोट से विधायक थे, युवा विधायक बने, राजपाल खरौला जी यूथ कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष थे, उन्हें टिकट मिला। पिछली बार आपने देखा हमारे यूथ कांग्रेस के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष भुवन कापड़ी को हमारी पार्टी ने टिकट दिया। और निश्चित रूप से जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी ने एक युवा चेहरे को आगे किया है, पुष्कर धामी के रूप में एक युवा चेहरे को आगे किया है, और हमें विश्वास है, विश्वास भी और उम्मीद भी है कि 2022 में जो है कांग्रेस युवाओं को आगे करके युवाओं को ज़्यादा से ज़्यादा टिकट देगी।
सर, आप हरीश रावत के करीबी माने जाते हैं और जाहिर सी बात है इस बार संभावनाएं लग रही हैं कि आपको कहीं ना कहीं जो है इस चुनावी मैदान में उतारने की तैयारी हो सकती है। तो कौन से ऐसे मुद्दे होंगे रामनगर की जनता के जिनको आप सामने रखेंगे, जिनके विकास के लिए आप बात करेंगे, और ऐसे कौन से मुद्दे जिन पे आपको लगता है कि बीजेपी काम नहीं कर पाई है?
देखिए, जिस तरीके से पाँच साल का कार्यकाल भारतीय जनता पार्टी की सरकार का इस प्रदेश में हो चुका है और आपने देखा पाँच साल के कार्यकाल में सिर्फ तीन तीन मुख्यमंत्री बदलने के सिवा उन्होंने कोई काम किया। मैं बात करूंगा रामनगर विधानसभा की। रामनगर विधानसभा में समस्याओं का अंबार है।
यहाँ पे एक रोडवेज़ बस अड्डा है जो इतनी बुरी स्थिति में जा चुका है कि अगर वहाँ पर थोड़ी सी भी बारिश हो जाए तो लोगों को कीचड़ में से जो है होकर पार जाना पड़ता है, अपने घरों को जाना पड़ता है। और कई बार उसमें जो है धरने प्रदर्शन भी हुए, जब कांग्रेस की सरकार थी तब भी धरने प्रदर्शन हुए और जब भाजपा की सरकार थी तब भी हम लोगों ने धरना प्रदर्शन किया कि इस जो हमारा यहाँ पर बस अड्डा है उस बस अड्डे को जो है आधुनिक बनाया जाए। और अभी लगभग डेढ़ साल पहले, दो साल पहले मुख्यमंत्री जी ने घोषणा की थी कि रामनगर के बस अड्डे को हम बस पोर्ट के रूप में जो है विकसित करने जा रहे हैं, लेकिन अभी तक जो है बस पोर्ट के नाम पर वहाँ एक ईंट भी नहीं लगी है और ये बहुत बड़ी समस्या है रामनगर बस अड्डे की। दूसरा मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा, यहाँ का एकमात्र सरकारी अस्पताल है जो संयुक्त चिकित्सालय रामनगर का है, वो संयुक्त चिकित्सालय यहाँ पे पीपीपी मोड पर दिया दिया जा चुका है और पीपीपी मोड पर दिए जाने के बाद से उसकी इतनी बुरी हालत हो चुकी है, मतलब इतनी बदतर हालत हो चुकी है कि ये रेफर सेंटर बन चुका है। और हमने कई बार ये कहा कि सरकार से मांग की, धरने प्रदर्शन के मांग माध्यम से हमने मांग की कि इस सरकार को इस जो पीपीपी मोड में दिया गया है हमारा जो रामनगर का संयुक्त चिकित्सालय है, इसे तुरंत जो है पुरानी स्थिति में बहाल किया जाए। इससे अच्छा तो ये पुरानी स्थिति में था। और तीसरी जो मैं आपसे बात करूँगा, आपने देखा होगा कि अभी सत्रह और अट्ठारह तारीख के रात को जो भयावह जो यहाँ पे इस प्रदेश की स्थिति हो गई थी, बाढ़ आई थी, उस बाढ़ में जो हमारा क्षेत्र है मोहान और चुकम क्षेत्र है, चुकम में लगभग सत्ताईस से अट्ठाईस परिवार जो है मकान जो है बह गए थे। वो तो ये अच्छा हुआ कि उन लोगों ने जो है आसमान में जब बारिश देखी तो वो घरों से अलग हो गया था और उनके मकान बिल्कुल ज़मींदोज़ हो गए, उनकी ज़मीनें बिल्कुल खाली हो चुकी हैं। और उससे लगता हुआ एक सुंदरखाल क्षेत्र है हमारे रामनगर में, उस सुंदरखाल क्षेत्र में भी लगभग बीस से बाईस झोपड़ियाँ और मकान जो पक्के मकान बह चुके थे। लोगों के पास पहनने के लिए कपड़े नहीं थे, लोगों के पास बर्तन नहीं थे। हाँ ठीक है, आपदा का अलर्ट बहुत सरकार ने बहुत जल्दी कर दिया था, लेकिन उसके बाद जो कार्रवाई होनी चाहिए थी वो कार्रवाई नहीं होनी चाहिए, नहीं हुई है। और आज भी वो लोग स्कूल में शरण नहीं हुए। अभी हमारे द्वारा, मेरे द्वारा वहाँ पे लगभग दस से पंद्रह दिन हमने वहाँ पे एक भंडारा चलाया, जो लोग जो वहाँ पे पीड़ित लोग थे उन लोगों के लिए मैंने भंडारा चलाया और उन लोगों को मैंने अपने जो है पल्ले से मैंने वहाँ पर उन लोगों को खाना खिलवाया। लगभग पाँच सौ लोग लगातार वहाँ पर रोज़ खाना खा रहे थे।
सर, आपने कहा कि आप काफ़ी ज़्यादा कार्य कर रहे हैं और देखिए ज़िम्मेदारी विपक्ष की बनती भी है ये कार्य करने की और कहीं ना कहीं यही जनता देखती है। लेकिन कई बार देखा गया है कि कई ऐसे मुद्दे हैं जिनको लेकर आप यहाँ तो बोल रहे हैं, लेकिन शायद कांग्रेस मुखर तरीके से आवाज़ नहीं बुलंद कर पा रही है और बार बार ये कहा जा रहा है कि कांग्रेस मित्र विपक्ष की भूमिका निभा रही है। क्या आप इस बात से सहमत हैं?
मैं इस बात से बिल्कुल भी सहमत नहीं हूँ। आप देख रहे होंगे कि अकेले हरीश रावत जी ने चप्पे चप्पे में जाकर जो है जो सरकार की नाकामियाँ हैं उन नाकामियों को जो है खोलने का काम किया है। आपने देखा चार दिन से वो नैनीताल विधानसभा में डेरा जमाए और उन्होंने एक एक विधानसभा के जो जो मूल जो समस्याएँ हैं, जो ज़मीनी समस्याएं हैं, उन समस्याओं को उठाने का काम किया है। आज आपने देखा होगा कि उन्होंने रामनगर में आकर बेरोजगारी और महंगाई के खिलाफ यहाँ पर पदयात्रा की और इस पदयात्रा में आपने देखा होगा महिलाओं ने कितनी बड़ी संख्या में यहाँ पर भागीदारी की। स्वयं महिलाएँ घर से निकल के आ रही हैं क्योंकि वो महंगाई और बेरोजगारी से हमारा जो युवा है वो बेरोजगारी से त्रस्त है और निश्चित रूप से ये महंगाई और ये बेरोजगारी भारतीय जनता पार्टी की सरकार को ले डूबेगा। और निश्चित रूप से जिस तरीके से हरीश रावत जी प्रत्येक विधानसभा में जाकर कुमाऊं से लेकर गढ़वाल में जाकर उन्होंने कहा है, ऐलान किया है कि मैं पदयात्रा करूंगा और पदयात्रा के माध्यम से गांव-गांव में जाकर चौपाल लगाऊंगा और चौपालों के माध्यम से लोगों को जो भारतीय जनता पार्टी की नाकामियां उन नाकामियों को बताऊंगा, तो निश्चित रूप से दो हज़ार बाईस।
इसमें भारतीय जनता पार्टी की सरकार की इस प्रदेश से विदाई होने जा रही है और कांग्रेस फिर से इस प्रदेश में जो है काबिज होने जा रही है।
चलिए सर, ये तो देखने वाली बात होगी। आखिरी सवाल मेरा ये है आपसे कि कांग्रेस पार्टी के पास प्रत्याशी बहुत सारे हैं, लेकिन वो प्रत्याशी और वो दावेदार जिसको पक्का दावेदार माना जाए, ऐसा कोई दावेदार अब तक सामने नहीं आ पाता है। खासकर रामनगर की बात कर ली जाए, अगर आपको मौका मिलता है, आप, आपके साथ किसी और को मौका मिलता है, तो ऐसा लगता है कि प्रदेश की जो कांग्रेस पार्टी है उसमें ही गुटबाजी चल रही है और इसका फायदा बीजेपी हर साल उठा लेती है और इस बार भी ऐसा ही कुछ लग रहा है कि होने वाला है।
देखिए, गुटबाजी की जहाँ तक बात है, जब बड़ा परिवार होता है तो वहाँ पर बर्तन खटकते हैं। आपको केवल कांग्रेस की गुटबाजी नज़र आ रही होगी, लेकिन भारतीय जनता पार्टी में इतनी ज़्यादा गुटबाजी है कि आप समझ नहीं पाएंगे। चलिए ठीक है, मीडिया के माध्यम से आज ये लगता है कि कांग्रेस में ज़्यादा गुटबाजी है, लेकिन आपने देखा होगा कि गुटबाजी के ही कारण तीन तीन मुख्यमंत्री को बदल दिया गया है। और बात रही जो है प्रत्याशी बनने की, हमारी पार्टी इस बार जिताऊ कैंडिडेट को टिकट देने जा रही है और हर विधानसभा क्षेत्र में सर्वे हो रहा है। सर्वे के माध्यम से हमारे बड़े लीडर्स को ये बताया जा रहा है कि ये फलां व्यक्ति यहाँ पर जीतने वाला है, ये फलां व्यक्ति यहाँ पर जीतने वाला है और ये जो है जो, जो प्रत्याशी है ये लोगों के बीच में जाकर जन समस्याओं को इसने समाधान किया और लोगों के सुख दुख में ये रहता है। तो निश्चित रूप से कांग्रेस जो इस बार प्रत्याशी का चयन करेगी वो छन छन का चयन करेगी, जिससे कि हम यहाँ पे भारतीय भारतीय जनता पार्टी को पटकनी दे सकें और कांग्रेस की सरकार को विराजमान कर सकें।
सर धन्यवाद आपका बहुत बहुत वक्त हमें देने के लिए। संजय नेगी को आपने सुना और जाहिर सी बात है इन्होंने एक बहुत अच्छी बात कही कि जनता उस व्यक्ति को वोट देगी जो उनके बीच में जाएगा, जो उनका दुख समझेगा। तो देखते हैं कि कांग्रेस आखिर किसको यहाँ पर टिकट देती है और आने वाले वक्त में जिसको टिकट देगी क्या जनता उसको एक्सेप्ट करेगी या फिर नहीं। फिलहाल के लिए मेरे साथ इतना ही, आप देखते रहिए Pratipaksh Samvad.